तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या कहा जा रहा है। ये एक बेसिक क्वेश्चन है, आप इसको आ, कर सकते हैं। एक न्यूक्लियर रिएक्शन है और इस न्यूक्लियर रिएक्शन में ये आपको समझाया जा रहा है कि जो जेड एक्स एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर जो है जेड है और मास नंबर ए है, और इसने एक वाई नाम का एलिमेंट बनाया जिसका जेड प्लस वन हो गया और यहाँ से ए मास नंबर कुछ नहीं चेंज हुआ, ठीक है। तो तुम्हें ये याद करना पड़ेगा कि अगर जो जेड है प्रोटॉन है, ठीक है ना, एटॉमिक नंबर है, वो एक बढ़ता कम है, तो जब बीटा पार्टिकल इमिट होता है, बीटा पार्टिकल या इसको हम इलेक्ट्रॉन भी बोलते हैं, तो जेड वन बढ़ जाता है और इसका जो सिंबल होता है ज़ीरो माइनस वन, ठीक है। तो जो ये क्लियर है कि जो पहला है ये ये ऑप्शन सही नहीं है, ये ऑप्शन सही नहीं है, यहाँ पर बीटा पार्टिकल इमिट हुआ होगा। अब जो y है वो y यहाँ से b बनाया, तो b यहाँ से जिस जिसमें a माइनस फोर हुआ, a माइनस फोर हुआ और जो z माइनस वन है, मतलब a माइनस फोर का मतलब ये हुआ कि मास नंबर जो है चार, a जो है वो चार कम हुआ और z जो है वो दो बढ़ा है, ठीक है ना, मतलब z प्लस वन था और इसमें अगर मैं माइनस टू सॉरी घटा है माइनस टू कर दूँ तो z माइनस वन हुआ। तो यहाँ पर जो है अल्फा पार्टिकल इमिट हुआ या हीलियम न्यूक्लियाई जिसका सिंबल जो है आपको पता होगा एच ई फोर है। तो जब ये इमिट होता है यहाँ पे हीलियम न्यूक्लियाई तो अपने पर अल्फा पार्टिकल, तो जो ए है वो चार कम होता है, जेड जो है दो बढ़ता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो डी ऑप्शन है वो सही है। और फिर अगर ये अपने को इमिट किया बी और यहाँ से ए माइनस फोर और यहाँ से जेड माइनस वन, तो जो बी इमिट किया तो गामा इमिट किया हुआ जिसपे चार्ज और मासलेस नहीं है, मतलब अपना डी ऑप्शन सही है। Thank you.